Tula Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 2 April 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 2 April 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है पंचमी, नक्षत्र है ज्येष्ठा, पक्ष है कृष्ण पक्ष, दिन है शुक्रवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है छह बज के दस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छह बज के उनचालीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे अट्ठाईस मिनट उनचालीस सेकेंड का। महीना है चैत्र। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए शुभ समय शुरू होता है बारह बजे पीएम से बारह बज के पचास मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है आठ बज के पचास मिनट एएम से नौ बज के चालीस मिनट एएम तक। राहु काल शुरू होता है दस बज के इक्यावन मिनट एएम से बारह बज के पच्चीस मिनट पीएम तक। दिशा शूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले समय में आपके करियर के क्षेत्र में आपके समय का सपोर्ट आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने करियर के क्षेत्र में अपने समय को बर्बाद करते हैं, अपने समय के महत्व को यदि आप नहीं समझते हैं, तो आपको परेशानी का सामना करना होगा। तो आने वाले समय में अपने करियर के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से आपको बचना होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, आपको जो भी टास्क दिया जाए, तो उस काम को मेहनत, ईमानदारी एवं एकाग्रता के साथ आपको पूरा करना चाहिए। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा।
मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके सेहत के बारे में, आपके स्वास्थ्य के बारे में। दोस्तों, आप में से जो भी जातक नशा पान करते हों, धूम्रपान करते हों या शराब का सेवन करते हों, तो आने वाले समय में इन चीज़ों को आपको छोड़ना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपके सेहत के मामलों में परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है भूरा एवं सलेटी। आपके लिए भाग्यशाली अंक है छः यानी कि सिक्स। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको गाय को गुड़ खिलाना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।